हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है खुर्रम ब्लॉगर और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट खुर्रम ब्लॉगर। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, इस चैनल पर लेके आता हूं मैं ऐसी वीडियो और इन्फॉर्मेशन जो शायद आपको अभी किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Indira Gandhi international airport terminal three Delhi पर जो buggy सर्विस अवेलेबल है, वो आपको buggy सर्विस कहाँ पर मिलेगी और क्या ये buggy सर्विस सभी passengers के लिए है और क्या इन buggy सर्विस का कोई चार्जेस भी है और ये buggy सर्विस अवेल करने के लिए आपको किन किन पॉइंट पर जाना पड़ेगा, पूरा डिटेल में बताने जा रहा हूँ इसी वीडियो में। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना डाउट टाइप करें। और दोस्तों, अगर आप मैं थोड़ी सी भी आपकी इन वीडियोस के थ्रू हेल्प कर पाया हूँ तो वीडियोस को ज़रूर लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो लोग भी अगर Indira Gandhi international airport terminal three से फ़्लाइट लेते हैं तो उन्हें सारी सर्विसेज के बारे में पता रहे कि क्या क्या चीज़ें Terminal3 airport पर उनको अवेल करनी है। तो दोस्तों, शुरू करता हूँ बिना कोई वक्त ख़राब किए। जैसे ही आप इंटरनेशनल फ़्लाइट से आते हैं, अपना बैग क्लियर करा के, कस्टम क्लियर करा के बाहर आते हैं, तो आप गेट नंबर फाइव से जैसे ही एग्जिट करेंगे तो दोस्तों आप आज के टाइम पे ये साइन बोर्ड ज़रूर देखेंगे। अगर आपकी हाल फ़िलहाल में फ़्लाइट है तो देखिए ये लिखा हुआ है free buggy service at pillar number fifteen. तो अगर आपकी कार, कैब या फिर कोई भी रिलेटिव आपको लेना है तो मल्टी लेवल कार पार्क में आपको जाना पड़ेगा। वहाँ तक जाने के लिए अगर आप इंटरनेशनल फ़्लाइट से आए हैं तो ये पिलर नंबर फिफ्टीन पर कॉम्प्लीमेंट्री buggy सर्विस अवेलेबल है। और ये buggy सर्विस सिर्फ senior citizen, family, infant in arm और जो भी व्हील चेयर passenger नहीं है, ओल्ड एज है, उन्हीं सब के लिए है। अगर आप व्हील चेयर पर हैं तो ये buggy सर्विस आप अवेल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, जो भी senior citizen हैं या फिर कोई expectant मदर है, प्रेग्नेंट है कोई लेडी, वो जा सकते हैं, या फिर कोई फैमिली है और बच्चा कोई लैप में लिया हुआ है, फैमिली है पूरी, वो ही लोग इस buggy सर्विस का फ़ायदा उठा सकते हैं। और ये buggy आपको multi level car park terminal three पर पार्किंग तक लेकर जाएगी और आपको वहाँ पर ड्रॉप कर देगी। अब दूसरा मैं बताने जा रहा हूँ, अगर आपकी इंटरनेशनल फ़्लाइट से आने के बाद कनेक्टिंग फ़्लाइट है तो दोस्तों पिलर नंबर एटीन से आप इस तरीके से आगे बढ़ेंगे टर्मिनल टू की तरफ। तो जैसे ही टर्मिनल टू पर पिलर नंबर एटीन आप क्रॉस करेंगे और आपको टर्मिनल टू का बोर्ड नज़र आएगा, तो आप ये देख सकते हैं राइट हैंड साइड पर यहाँ पर buggy अवेलेबल है। तीन से चार buggy अभी यहाँ पर अवेलेबल है और यहाँ पर ही ये buggy सर्विस का काउंटर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आके आपको बताना है कि आपकी कोई साथ senior citizen है या फिर कोई इन्फेंट आपके साथ ट्रैवल कर रहा है या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी ट्रैवल कर रही है, तो ये फिर आपको buggy इस तरीके से आपको टर्मिनल टू तक लेकर जाएगी और आपको वहाँ पर अराइवल पर ड्रॉप कर देगी। वहाँ से आप लिफ्ट लेकर डिपार्चर में जा सकते हैं। देख सकते हैं अभी ये buggy स्टाफ जो हैं एक buggy से passenger को ड्रॉप करके आए हैं और ये अब buggy आपको यहाँ पर पार्किंग में Terminal3 पे पिलर नंबर 18 पर पार्क कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये तो था अराइवल का। अगर आप इंटरनेशनल अराइवल से एयरपोर्ट एग्जिट करने के बाद आते हैं और टी टू से कनेक्शन फ़्लाइट है या फिर आपका पार्किंग में जाना है तो आपको buggy service मैंने बता दिया। अब मैं बताने जा रहा हूँ, ये देखिए आप, अगर इंटरनेशनल डिपार्चर आपका है, जैसे ही आप सिक्योरिटी क्रॉस करते हैं और दिल्ली के अंदर Delhi duty free retail area आप एंट्री करते हैं, ये देखिए कितना बड़ा रिटेल एरिया आपको देखने को मिलेगा जैसे ही आप सिक्योरिटी क्रॉस करेंगे और आप इंटरनेशनल फ़्लाइट अगर आप ले रहे हैं तो इतना बड़ा ड्यूटी फ्री एरिया आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो ज़्यादातर चीज़ें हैं उस पर गवर्नमेंट का टैक्सेस नहीं लगता है। जैसे यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, कॉस्मेटिक, वाइन्स, लीकर अगर आपको परचेज़ करना है तो आपको यहाँ थोड़ा सा रीज़नेबल रेट पर मिलेगा, जो कि सिटी प्राइस पर आपको टैक्सेस मिल के लग के मिलता है। तो दोस्तों आप यहाँ पर रेट मालूम कर सकते हैं और गूगल पर उस चीज़ का रेट आप चेक कर सकते हैं कि बाहर पर कितने रुपीज़ में अवेलेबल है, तो आप फिर उसको कंपेयर करके यहाँ से चीज़ें परचेज़ कर सकते हैं। तो आपको मैं ये पूरा चल के दिखा रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ मैं कि आपको buggy लेने के लिए डिपार्चर में अगर जाना है सिक्योरिटी क्रॉस करने के बाद, क्योंकि Terminal3 एयरपोर्ट काफ़ी बड़ा एयरपोर्ट है, आपको सिक्योरिटी करने के बाद गेट तक जाने के लिए 15 से 20 मिनट लग सकते हैं। और अगर आपके साथ कोई इन्फेंट है या कोई senior citizen है या फिर कोई ऐसी लेडी है जो expectant है, प्रेग्नेंट है, तो उनके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगा गेट तक जाने के लिए अगर गेट काफ़ी आपका दूर है। तो जैसे ही आप ये रिटेल एरिया पूरा क्रॉस करते हुए जाते हैं तो दोस्तों आपको गेट पे जाने के लिए भी 10 से 15 मिनट लगते हैं अगर आपका गेट दूर है। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताकि आप लोग buggy पॉइंट पर जाकर ये buggy service का फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों मैं आपको क्लियरली बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में, मैंने अभी बताया भी है, अगर कोई passenger व्हीलचेयर ले रहा है तो दोस्तों ये buggy service वाले आपको buggy नहीं देंगे, क्योंकि आपने ऑलरेडी व्हीलचेयर पर आप बैठे हुए हैं और वो व्हीलचेयर स्टाफ ही आपको गेट तक या अराइवल तक या फिर आपके कार पार्किंग तक लेकर जाएगा। आ, उस टाइम पर आपको buggy service आप अवेल नहीं कर सकते हैं। इसके लिए उन्होंने क्लियरली इंस्ट्रक्शन भी दी हुई है, हर जगह बोर्ड लगाए हुए हैं, अपने काउंटर पर भी बोर्ड लगाए हुए हैं और इवन उन्होंने मेंशन किया हुआ है अपनी buggy पर भी। व्हीलचेयर passenger को buggy नहीं मिलेगी, बट जो passenger इन्फेंट के साथ है, छोटे बच्चे के साथ है, या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी के साथ है, या फिर कोई senior citizen आपके साथ है, तो ये buggy service आपको ज़रूर मिलेगी। तो आप, आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ T3 International में गेट्स का आप देख सकते हैं, साइन बोर्ड सब जगह बने हुए हैं। तो अब जैसे ही आप ये क्रॉस करेंगे तो मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ, गेट नंबर 15 पर आपको राइट और लेफ्ट हैंड साइड दोनों तरफ की साइड गेट हैं टी पॉइंट से। तो राइट हैंड साइड पे जब हम जाते हैं तो आप ये देख सकते हैं इनकी buggy जो पार्क है इंटरनेशनल की साइड की तरफ मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए यहाँ पर ये सारी buggy चार्जिंग पर लगी रहती हैं, तो यहाँ से आपको buggy मिल जाएगी। इनका काउंटर मैं अभी आपको इसी वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ कि इनका काउंटर जैसे ही आप gate number Delhi duty free cross करके गेट नंबर 15 की साइड जब आप आएंगे तो ये छोटा सा रिटेल शॉप करने के बाद क्रॉस आपको ये काउंटर आपको मिलेगा इंटरनेशनल में, यहाँ पर उनका ये काउंटर आपको मिल जाएगा। दोस्तों अब मैं बताने जा रहा हूँ डोमेस्टिक फ़्लाइट के लिए। जैसे ही Terminal3 पर आप डोमेस्टिक फ़्लाइट का एस एच यानी कि सिक्योरिटी एरिया क्रॉस करेंगे, वहाँ पर भी आपको बहुत बड़ा रिटेल एरिया मिलने जा रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूँ Terminal3 एयरपोर्ट काफ़ी बड़ा है। अगर आप पूरा Terminal3 एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो दोस्तों जैसे ही एयरलाइन का चेक इन ओपन होता है तो आप चेक इन करके सिक्योरिटी क्रॉस करके अंदर आ जाइए। तो यहाँ पर बहुत सारी आपको रिटेल शॉप मिलने वाली है। तब आपके पास काफ़ी इनफ टाइम होगा ये सारी चीज़ें एक्सप्लोर करने आउटलेट पर जाने के लिए। तो दोस्तों इसके लिए आपको काफ़ी टाइम लेके आना है। मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ। डोमेस्टिक सिक्योरिटी क्रॉस करने के बाद जैसे ही आप जाते हैं, हर जगह साइन बोर्ड बने हुए हैं गेट्स के लिए। तो आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप सीधा ये पूरा रिटेल एरिया क्रॉस करके गेट की तरफ जा सकते हैं और वहाँ पर बीच में कहाँ पर buggy Service का काउंटर है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। और अगर आपके पास टाइम है तो आप ये रिटेल एरिया पूरा एक्सप्लोर करके फिर आप अपने बोर्डिंग गेट पे जो बोर्डिंग टाइम आपका मेंशन है उसके हिसाब से आपको बोर्डिंग गेट पर आप चले जाइएगा। तो दोस्तों अभी आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, जैसे ही आप पूरा ये रिटेल एरिया क्रॉस करेंगे, अभी मैं डोमेस्टिक फ़्लाइट के लिए जा, जा रहा हूँ, जिसके अंदर आपको गेट ट्वेंटी सेवन से सिक्सटी टू आपको राइट हैंड साइड पे पड़ेगा और आपका थर्टी सेवन से सिक्सटी टू गेट आपको दूसरी साइड पे पड़ेगा। तो दोस्तों जैसे ही आप रिटेल एरिया क्रॉस करेंगे, आप देख सकते हैं सभी passenger जिनका फ़्लाइट है तेज़ी से अपने गेट की तरफ जा रहे हैं। तो दोस्तों आप जैसे ही ये टी पॉइंट पर पहुँचेंगे, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी शॉप्स मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें करने के लिए आपको मिलेंगी, बट उसके लिए आपके पास टाइम इनफ होना चाहिए। तो ये देखिए हम टी पॉइंट पर आ चुके हैं। अगर हम डोमेस्टिक फ़्लाइट ले रहे हैं Terminal3 से, ये देखिए बोर्ड सब जगह बना हुआ है, ट्वेंटी सेवन से सिक्सटी टू गेट सारे अंदर की तरफ है। तो इस टी पॉइंट पर आने के बाद आपको दोनों ही साइड आपको buggy Service का काउंटर मिल जाएगा। मैं आपको अब आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो थर्टी सेवन से सिक्सटी टू गेट आपका लेफ्ट हैंड साइड में है, ट्वेंटी सेवन से थर्टी सिक्स राइट हैंड साइड में। जो भी आपका गेट है आप उसी डायरेक्शन में मुड़ जाएंगे। जहाँ पर ये आई लिखा हुआ है ये Information Desk है, यहाँ से भी आप हेल्प ले सकते हैं buggy के लिए। तो लेफ्ट हैंड साइड पे जैसे ही आप टर्न करेंगे तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए ये buggy Service का काउंटर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर अगर buggy अभी अवेलेबल नहीं है या स्टाफ नहीं है तो आप यहाँ से बैठ भी सकते हैं, सीट लगी हुई है। और ये buggy Service का काउंटर है। यहाँ पे आप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो ये देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारी buggy चार्जिंग पर लगी हुई है। यही buggy लेके आपको गेट तक छोड़ के आएंगी। अगर आप इन्फेंट के साथ हैं या फिर senior citizen आपके साथ हैं या फिर आपके साथ कोई प्रेग्नेंट लेडी हैं। और लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए ये इनका काउंटर होने जा रहा है। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें।